आज की इस वीडियो में हम आप से 10 ऐसे फैक्ट्स सेयर करेंगे जिसे सुनकर साइद आप चौक जाएंगे तो किर्पिया इस वीडियो में अंत तक बने रहें और इन फैक्ट्स का लुपत उठाएं और हमें अपना सपोर्ट दिखाएं अफरीका के पहले राष्टपती नेलसन मंडेला को तो पूरी दुनिया जानती है नेलसन मंडेला ने अफरीका के लोगों के हको के लिए बहुत सारी लराईयां लरी उन्होंने अपनी पूरी जिंदगी को अफरीका के लिए समर्पित कर दिया अफरीका के लोगों के लिए न पूरे अफरिका के नक्से जैसा अकार बनता था और यह बहुत ही हैरानी की बात है नेलसन मंडेला हमेशा अपने देश के साथ जुरे रहें और उनका देश भी हमेशा उनके हाथों के साथ जुरा रहा अगर आप पूरी दुनिया में कहीं घूमने जाते हो तो आपको अपनी जेब से पैसे खर्च करने परेंगे लेकिन यदि आप अलास्का में 180 दिनों से अधिक रहते हैं और आप पर अपराध करने का कोई आरोप नहीं लगता है तो वहां की सरकार आपको 1,40,000 रुपिये पर एक्त नंबर 8, मचली जल की रानी है, जीवन उसका पानी है उसी तरह इनसान धरती का už और ऑक्सिजन के बिना खत्म उसकी जिन्दगानी है, लेकिन दोस्तो अब ऐसा नहीं है, क्यूंकि इनसान बिना ऑक्सिजन के भी जिन्दा रह सकता है, जी हां दोस्तों आपने ठी यानि की बलड सर्कुलेशन में इंजेक्ट किया जा सकता है जो इनसान को 15-30 मिनट तक सांस नहीं लेने पर भी जिन्दा रखने में मदद करती है और इसे देखते हुए यह कह सकते हैं कि वाकई हमारी दुनिया तरक्की कर रही है Fact No.7 किसी भी देश की करंसी का नाम सुनते ही हमारे मन में सिर्फ दो ही चीज आते हैं या तो कागज की करंसी या फिर धातु की कोई करंसी लेकिन क्या आपको पता है Microconesia एक ऐसा Ice Land है जहां पत्थरों को करंसी के रूप में चलाया जाता है पत्थर जितना बरा और पुराना होता है उसका मुल्य उतना ही अधिक होता है पत्थर के बीच में एक छेद भी होता है जो उसे कहीं ले जाने और कहीं से लेके आने के लिए इस्तेमाल किया जाता है Fact No.6 धुमरपान हानी कारक है यह बात हम सभी को पता है लेकिन क्या आपको यह बात पता है कि साल 1920 में सिगरेट को इस तरह से मार्केट किया गया था जैसे कि वो हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छी है और वो सब को पीना चाहिए और खास कर तब जब आप बिमार हो इसलिए कई होस्पिटलों में सिगरेट को मेडिसीन की तरह रखा जाता था और मरीजों को पिलाई जाती थी लेकिन साल 1950 में जब दोबारा इस पर सोध किया गया तब यह बात सामने आई कि सिगरेट हमारे सौस्त के लिए हानिकारक है और उसके बाद सिगरेट को हानिकारक खानपा की चीजों में सामिल कर दिया गया जब हम सोते हैं तो कभी कभी सपने भी देखते हैं और हम अपने सपने में वह सभी चीजे देख सकते हैं जो हम अपनी जिंदगी में करते हैं हम अपने सपने में अक्सर वही सारी चीजे देखते हैं जो हम दिन भर सोचते हैं या फिर करने की कोशिस करते हैं लेकिन क्या आपको पता है जब भी हम अपने सपने में मरने वाले होते हैं तो अचानक हमारा सपना तूट जाता है और हमारी नींद खुल जाती है क्योंकि हमारा दिमाग ये नहीं जानता कि मरने के बाद क्या होता है जैसे कि हम अपने सपने में अगर गिरते हैं तो हम अपने सपने में रो सकते हैं क्योंकि हमें पता है कि गिरने पर चोट लगती है और चोट लगने के बाद इनसान रोते हैं लेकिन हमें यह नहीं पता है की मरने के बाद क्या होता है, इसलिए जब भी हम स्पने में मरने वाले होते हैं, तब हमारी नीद खुल जाती है Fact नंबर 4 इस दुनिया में बहुत सारी बरी बरी कमपनिया है लेकिन क्या आपको पता है दुनिया की सबसे प्रोफिट वाली कमपनी कौन सी है चलिए मैं आपको बताता हूँ साउधी अरब की तेल कमपनी साउधी एरमेको दुनिया की सबसे ज़्यादा प्रोफिट वाली कमपनी है साउधी एरमेको का 2018 में प्रोफिट 8 लाग करोर रहा था और 2020 में प्रोफिट 7 लाग करोर रहा था साथी एरो मेको का कुल प्रोफिट एपल, गूगल और एक्सोन मोबिल कीनों की कुल मिला कर नेट इंकम के बराबर है और यह कंपनी दो ट्रिलियन डॉलर की हो गई है तो दोस्तों क्या आपने इस से पहले इस कंपनी का नाम कभी सुना था यह बात आप हमें कमेंट्स में जरूर बताएं इस दुनिया में बहुत कमी ऐसे इनसान होंगे जिन्होंने चारली चैपलिन का नाम नहीं सुना होगा चारली चैपलिन एक ऐसे इनसान थे जिन्होंने बिना एक सब्द बोले ही हमारे बचपन को सुनहरा बना दिया और हमें खूब हसाया है और चारली चैपलीन एक ऐसे अदाकार थे जिन्होंने ओसकर एवर्ड भी जीता है लेकिन क्या आपको पता है जब चारली चैपलीन को ओसकर दिया गया था तो लोगोंने 12 मिनट तक खरे होकर दालियां बजाई थी जो ओसकर इतियास का अब तक का सबसे बड़ा अस्टेंडिंग ओवेशन है फेक्ट नमबर टू हमारी धरती सूरज के चारो और घूमती है लेकिन क्या आपने कभिया सोचा है कि अगर हमारी धरती एका एक सूरज के चारो और घूमना बंद कर दे तो फिर क्या होगा अगर ऐसा कभी होता है कि हमारी धरती सूरज के चारो और घूमना बंद कर दे तब पर भी हमारे धरती के अंदर समुद्र और हवा उसी तरह घूमती रहेगी और ग्यारा सो माइल्स पर आबर के स्पीड से घूमेगी जिसका नतीजा यह होगा कि हवा और बहुत सारी सुनामी आएगी जो हमारी धरती को पलक जपकते ही डिस्ट्रोई कर देगी और पिर्थवी का सारा जीवन उसी समय खत्म हो जाएगा यह जो छोटा बकसा है जिसे इस आदमी ने अपने हाथों में पकरा हुआ है इसने 80,000 लोगों की जान ले ली जी हाँ दोस्तो यह एक छोटा सा बकसा 80,000 लोगों को मौत के घाट उतारने के काम आया था यह बात तो आप सभी को पता होगी कि नागा साखी में परमानू बम से हमला किया गया था जिसके कारण 80,000 लोग मौत के घाट उतर गये थे और जिस निकलियर बम से नागा साखी में हमला किया गया था उस बम का नाम फैटमेन था और इस आदमी के हाथ में जो बकसा है उसी में फैटमेन का निकलियर कोर रखा गया था सोचिए दोस्तो क्या किसी को ऐसा लग सकता है कि छोटे से बकसे की वजह से 80,000 लोग अपनी जान गबा सकते हैं तो दोस्तो आज का ये वीडियो यहीं तक था अगर इस वीडियो में बताएगे फैक्ट्स आपको वाकई पसंद आये हो तो इस वीडियो को एक लाइक करें इसे सेर करें और हमारे चैनल फैक्ट बश्टर को सब्सक्राइब करना न भूलें मैं आपका होस्ट और दोस्त फैक्ट बश्टर आपसे मिलूँगा अगली वीडियो में इसी तरह के कुछ दिल्चास फैक्ट्स के साथ जय हिंद वंदे मात्रम